Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ 12th पास जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अभी बेस्ट ऑप्शन क्या होगा, वो अभी क्या टारगेट करें जिसमें उनको बेस्ट सैलरी मिले। अब मैं बात करूँ प्रोफेशनल कोर्स करें या कॉलेज करें या गवर्नमेंट जॉब्स की प्रेपरेशन करें, अभी 12th स्टूडेंट को क्या चूज़ करना होगा, मैं पूरा का पूरा तीनों चीज़ें आपको कंप्लीट डिटेल में बताऊंगा। किस चीज़ से क्या बेनिफिट है, किस चीज़ से क्या बनोगे और किस चीज़ से कितनी सैलरी आपको मिलेगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो को। अब मैं बात करूं प्रोफेशनल कोर्स। प्रोफेशनल कोर्स में आपके, चाहे आप आर्ट्स से किया है, मेडिकल से, नॉन मेडिकल से, कॉमर्स से, सबके लिए है। ठीक है, सबसे पहले बात करें मेडिकल से, जिसमें आप प्रोफेशनल कोर्स में एमबीबीएस कर सकते हो जो नीट के माध्यम से, उसके बाद बीडीएस कर सकते हो, उसके बाद आप बीएससी नर्सिंग, ठीक है, बीएससी नर्सिंग के बाद डी फार्मा, उसके बाद फार्मासिस्ट, ठीक है, उसके बाद एनएचएम, ये सब कोर्स आप कर सकते हो। ठीक है, ये आपके मेडिकल के लिए कुछ ऑप्शन रहते हैं। नर्सिंग असिस्टेंट का कर सकते हो, लेबोरेटरी असिस्टेंट का कर सकते हो, वेटनरी फार्मासिस्ट का कर सकते हो। ठीक है, ये सब कोर्सेज आपके रहेंगे जो प्रोफेशनल कोर्स में आ जाएंगे। नॉन मेडिकल वालों के लिए बात करें जो आपका आ जाएगा, सबसे पहले तो बीटेक आ जाएगा, इंजीनियरिंग आ जाएगी किसी भी फील्ड में। उसके बाद बात करें आप इसमें जो मर्चेंट नेवी की मैरीटाइम इंजीनियरिंग कर सकते हो, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग कर सकते हो, कोई भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर सकते हो, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर सकते हो, उसके बाद ड्राफ्टमैन का डिप्लोमा कर सकते हो, वेल्डर कर सकते हो, टेक्नीशियन कर सकते हो, ठीक है, फिटर का कर सकते हो, ये सब प्रोफेशनल कोर्स हो जाएंगे। उसके बाद कॉस्मेटोलॉजी कर सकते हो, ब्यूटिशियन कर सकते हो, ठीक है, ब्यूटिशियन कर सकते हो, मेकअप जो ब्राइडल मेकअप कर सकते हो, मेकओवर कर सकते हो, ये सब आप कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद बात करें एमबीए कर सकते हो, बीबीए कर सकते हो, ठीक है, स्टेनोग्राफर, टाइपिस्ट, ठीक है, ये सब आपके जो कोर्सेस हैं वो रहते हैं। ठीक है, ये सब आपके कोर्सेज जो रहते हैं जो प्रोफेशनल कोर्स हैं। अब इन प्रोफेशनल कोर्स के बाद जब आप प्रोफेशनल कोर्स कर लोगे, प्रोफेशनल कोर्स के बाद आपको जो ऑफर्स हैं वो आते हैं, जिसमें मैं स्टार्टिंग बात करूं आपका 25 और 26,000 से स्टार्ट हो जाता है। डिपेंड करता है आपके क्रेडिट कितने बन रहे हैं और किस कंपनी में आप अपॉइंट हो रहे हो। उसके बाद होटल मैनेजमेंट, मैनेजमेंट, उसके बाद जो <clears throat> डिज़ास्टर मैनेजमेंट के कोर्सेज होते हैं, ये सब आप प्रोफेशनल कोर्स में चूज़ कर सकते हो। उसके बाद किसी कंपनी में हायर हो सकते हो, खुद की कंपनी स्टार्टअप कर सकते हो इन सब कोर्सेज के बाद, या कुछ अपना स्टार्टअप कर सकते हो बहुत ही शानदार तरीके से। अब मैं बात करूँ कॉलेजेस में, कॉलेजेस में आप देखिए बीएससी कर सकते हो, बीए कर सकते हो, ठीक है, जो बेसिक है, बीसीए कर सकते हो, बीए एलएलबी कर सकते हो, जो आप कॉलेज जब ज्वाइन करोगे, यानी कि आप ग्रेजुएशन ग्रेजुएट हो जाओगे और प्रोफेशनल कोर्स अगर आप करते हो उनके माध्यम से भी आप ग्रेजुएट हो जाओगे। कॉलेज में जाने के बाद आपके लिए बहुत सारे ऑप्शन जो ओपन्स होते हैं, जिसमें जॉब्स के लिए वेरी जो अपॉर्चुनिटी रहेगी। उसके बाद बात करें गवर्नमेंट जॉब्स की प्रेपरेशन। अब गवर्नमेंट जॉब्स की प्रेपरेशन करनी है, आप 12th के साथ उसकी प्रेपरेशन कर सकते हो। जैसे बात करूँ अगर आपकी 10th है तो आप बहुत सारे ऑप्शंस फिल कर सकते हो। Defence में एसएससी जीडी, इंडियन आर्मी, उसके बाद पुलिस फोर्स के लिए एसएससी एमटीएस के लिए jkssb में, ठीक है, ये सब आप 10th पास फॉर्म फिल कर सकते हो। उसके बाद 12th अगर आपने की है, सबसे शानदार एसएससी सीएचएसएल, jkssb में assistant compiler, veterinary pharmacist, stock assistant, ठीक है, ये सब आप कर सकते हो। उसके बाद ग्रेजुएट अगर आप हो तो किन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, जूनियर असिस्टेंट, ठीक है, जूनियर असिस्टेंट के बाद B L W, sub inspector, forester, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आप अप्लाई कर सकते हो जो आपका U P S C C S C रहता है, जे के पी एस सी रहता है, सी ए पी एफ रहता है, उसके बाद सी डी एस रहता है, एफ कैट रहता है, ये सब में आप अप्लाई कर सकते हो। आप 12th के बाद इग्नू में एडमिशन ले सकते हो, उसके साथ अपने गवर्नमेंट जॉब्स की प्रेपरेशन कर सकते हो। जितनी देर में आपने कॉलेज कंप्लीट करना है, प्रोफेशनल कोर्स कंप्लीट करना है, आप प्रेपरेशन करके अपनी जॉब पाओगे और अच्छी एक सैलरी पाओगे, ठीक है। तो अब आप इन सब में चूज़ कर सकते हो क्या आपको चूज़ करना है, जो मैंने आपको बताया, जो बेस्ट आपको लगे कमेंट सेक्शन में आप अपनी सुजेशन पूछ सकते हो, आपकी पूरी हेल्प करी जाएगी आपके कोर्स चूज़ करने में, सब्जेक्ट चूज़ करने में, या गवर्नमेंट जॉब आपने क्या चूज़ करना है, ठीक है। ये सब आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए।